नमस्कार मैं हूँ आपके साथ बिबेक डौगरा आए नजट आते हैं आज की कुछ स्टाजा सुर्कियों पर गोरकपुर से लखनौ जा रही जनरत बस पल्टी गाएं को बचाने की कोशिश में रोडवेज की जनरत बस हुई भीशन हादसे की शिकार 12 लोग खायल महिला कंड़क्टर समेच चार की हालत गंबीर उत्तरप्रदेश की राजदानी लखनौ से सठे जिले बारबंकी में आज रोडवेज की जनरत बस बीशन हादसे का शिकार हो गई है गोरगपुर से लखनौ जा रहे थी कैसे हो गया सा कुछ जानकारी हुए कैसे बस पलट गई क्या हुआ जगाय आ गई तो यह गाय आगे बचाने चक्कर में हुआ क्या आपको कंडिक्टर हैं कैसे घटना हो गई कुछ सम्धार पट्टी गर्वाद खून बहिरा अच्छा बस गोरगपुर से लखनो की तरफ जा रही थी जानकारी के मताबिक बस में करीब 20 या 30 सवार थे इस हादसे में कुल 12 लोग घायल हुए सभी घायलों को इलाज के लिए जिलास्पताल पहुचाया गया है घायलों में महिला कंडिक्टर समेथ चार लोगों की हालत गंबीर होने के चलते होने लखनो ट्रामस सेंटर रेफर किया गया है जबकि बाकी लोगों को प्रात्मिक इलाज के बाद घर रवाना कर दिया गय जो गोरपूर से लगनों आ रही थी, सफिदाबाद के पास एक्सिडेंट हो गई, मैं ये अरम बारबंकी के साथ और साथी मेरे ईयाई के साथ दुलगटना इस तल पे पहुंचा और वहाँ पे घायल यात्में को समुजाइक केंद बारबंकी में हंती कराया। परिचालक को गंभी ठोट आई थी, उनको वहाँ से प्रामा सेंटर रेफर रिपे लिया गया। फिर रात को उनके परिवार वाले उनको वहाँ से घर ले गया। साथ ही सुबह ये पदा चला कि उनके परिचालक हैं उनको लखनो हॉस्पिटल में भर्टी कराया गया है तो तब उनका हाथ फेक्चर है। मैं अपने दुरगटना प्रवारी के साल मां मच का उनको मैंने बीस जार की ततकाल आर्थिक सहाथा यूपिए साथी सी परफ से परदान की और आगे भी कुछ होता है तो उनको ऐसी सुगधा दी जाएगी। यह हाथसा रास्ते में आई एक गाएं को बचाने की कोशिश में हुआ है बस पर सवार यात्रियों ने बताया कि तेज रफतार बस के आगे अचानक एक गाएं आ गई जिसे बचाने के लिए ड्राइवर ने बस को बाई तरफ काटा लेगिन तेज रफतार और रोड किनारे बस उतरने के चलते ड्राइवर का संतुलन बिगड़ गया और बस पूरी तरह से पलट गई लखनों से परत्युक्ष गुपता बीरोचीफ की रिपोर्ट प्रामेटी न्यूज